Hello friends, the Sarita's kitchen में आपका स्वागत है। अगर आप रोज़ रोज़ एक ही तरह का नाश्ता खा के बोर हो गए हैं तो आज मैं आपके लिए लाई हूँ बहुत ही इजी और टेस्टी नाश्ते की recipe. तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने गैस पे एक कढ़ाई रख दी है, उसमें एक टेबल स्पून Oil डाल दिया है। अब हम डालेंगे इसमें एक चम्मच जीरा, सात से आठ हरी मिर्च काट के मैंने डाल दी है। अब इसको धीमी आंच पे हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने देंगे। अब इसमें डालेंगे दो चम्मच तेल, सफ़ेद तिल डाले हैं। अब इन्हें धीमी आंच पे कुछ सेकंड के लिए रोस्ट करेंगे। मसाले आप अपने स्वाद अनुसार इसमें कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे दो कप पानी। गैस की आंच को अब हम तेज़ कर देंगे। अब इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और अब डालेंगे हरी धनिया। मैंने एक मीडियम साइज़ के कच्चे आलू को ग्रेट करके पानी में डाल के रखा था, उसे भी हम डाल देते हैं। अब इन सब चीज़ों को हम अच्छी तरह से उबलने देंगे। जब पूरी तरह से इसमें उबाल आ जाएगा, बाकी की ingredients हम बाद में डालेंगे। पानी उबलने लगा है। अब इसमें डालेंगे एक कप सूजी। मैंने यहाँ पे बारीक वाली सूजी ली है। अगर आपके पास बारीक वाली सूजी ना हो तो उसे ग्राइंडर में थोड़ा सा पीस लें। अब इसे हम तेज़ आंच पे ही घुमाते रहेंगे जब तक इसका पूरा पानी सूख नहीं जाता। ध्यान नहीं देना है कि इसमें लम्स नहीं पड़ने चाहिए। अच्छे से इसको मिलाते हुए चलाते रहेंगे कंटिन्यूसली। फ्रेंड्स, आप मेरा ये वीडियो किस सिटी से देख रहे हैं मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ पे देखिए सूजी का सारा पानी सूख गया है। अब आंच को धीमे कर देंगे और इसे ढक के रखेंगे पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट हो गए हैं। अब गैस की आंच को हम बंद कर देते हैं और कढ़ाई को गैस से उतार देते हैं। अब यहाँ पे मैंने एक परात ली है जिसे उल्टा कर लिया है, उस पर मैं एक चम्मच तेल डालूंगी और तेल को चारों तरफ से इसे चिकना कर देंगे। अगर आपके पास कोई बड़ी सी थाली हो जिसका सरफेस बिल्कुल प्लेन हो, उस पर आप इस सूजी को निकाल सकते हैं। तो अब सारी सूजी को हम इस पर ट्रांसफ़र कर देंगे और स्पैचुला से इसे इस तरह से दबाते हुए चारों तरफ से इसको एक सार कर देंगे, यानी लेवल बराबर होना चाहिए, कहीं से ऊपर नीचे ना हो, इस बात का ध्यान रखेंगे। ये देखिए चौकोर शेप में कर दिया मैंने इसे। अब इसे हम पूरी तरह से ठंडा होने के लिए रख देंगे। सूजी पूरी तरह से ठंडी हो गई है। अब हम इस पर कट लगाएंगे। आपको जो शेप पसंद हो उस शेप में आप इसे काट सकते हैं। तो मैं दोनों तरफ से ही इस तरह से चौकोर शेप में कट कर दे रही हूँ।
बहुत ही इजीली कट जाता है। और अब इसके बीच में भी एक कट मार देंगे ताकि ये डायमंड शेप में आ जाए। ये देखिए, इस तरह से कट मारेंगे। बहुत ही स्वादिष्ट बनता है ये नाश्ता। एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। ये देखिए, इस शेप में ये बन जाएगा और इजीली इससे निकल भी आता है। तो चलिए अब इसे हम फ्राई करते हैं। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई में Oil डाल के रख दिया था गैस पे। ये गर्म हो गया है। अब इसमें हम ये पीसेस डाल देते हैं। जितना इजीली इस कढ़ाई में आ जाए उतने ही डालें। अपनी कढ़ाई के अकॉर्डिंग आप उसमें पीसेस डालें। तो इसे हम गोल्डन ब्राउन होने तक दोनों तरफ से इसे फ्राई कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। अब इसे हम निकाल लेते हैं। कितने टेस्टी और क्रिस्पी लग रहे हैं, है ना शानदार। बहुत ही इजी और बहुत ही टेस्टी नाश्ता बन गया। जब भी आपको कहीं बाहर जाना हो तो भी आप इस नाश्ते को पैक करके आसानी से ले जा सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी होते हैं। तो बाकी के भी हम इसी तरह से ही फ्राई कर लेंगे। ये बहुत ही झटपट बनने वाला और इजी नाश्ता है। इसे आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और अपना फीडबैक मुझे ज़रूर बताइएगा। तो फ्रेंड्स, तैयार है गर्मा गर्म सूजी का ये झटपट बनने वाला नाश्ता। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही क्रिस्पी बना है। इसे आप सॉस के साथ, चटनी के साथ, किसी के साथ भी खा सकते हैं। ये देखिए, मैं आपको इस पे आवाज़ सुनाती हूँ इसकी। देखिए कितना क्रिस्पी है, है ना बहुत क्रिस्पी। तो चलिए इसे अब टेस्ट करते हैं। आपको फ्रेंड मेरा वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें, कमेंट करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में इसे ज़रूर शेयर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Till then thank you for watching and take care.